Dear student, we have to discuss education for sustainable development. हम Education for Sustainable Development की बात कर रहे हैं, उसमें ECE के रोल की बात कर रहे हैं और सस्टेनेबल डेवलपमेंट सोसाइटी की बात कर रहे हैं। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट सोसाइटी के अंदर जो है हम ECE के रोल की बात कर रहे हैं। हम इसके ऊपर तीन बातें पहले डिस्कस कर चुके हुए हैं। हम वैल्यूज़ की बात कर चुके हुए हैं, हम इमोशनल अटैचमेंट की बात कर चुके हुए हैं, हम करिकुलम की बात की और करिकुलम के अंदर जो है ना हमने नॉलेज की बात की और एक्सपीरियंस की बात की। अब यहाँ पर जो हम पॉइंट फोर के अंदर गुफ्तगू करना चाह रहे हैं, हमने पॉइंट थ्री के अंदर गुफ्तगू किया था कि हम म्यूज़िक की बात करना चाहते हैं तो म्यूज़िक से पहले हमें उसे क्या समझाना चाहिए। अब उसके लिए छोटी क्लासेस के अंदर जो हमारे पास रोल है वो जितने भी हमारे डिस्कार्ड मटेरियल्स हैं, कोई बॉक्सेस हैं या प्लास्टिक के कप्स हैं, बॉटल्स हैं, कोई पीस ऑफ पेपर है, कोई टिश्यूज़ हैं, हमारे इस्तेमाल शुदा कपड़े हैं, हैट्स, शूज़, गिलासेस, ये बहुत अहम रोल प्ले करते हैं। देखिए, हम अपनी लैंग्वेज में इसको बात करते हैं लो कास्ट मटेरियल। ये एलसीएम के नाम से जाना जाता है एजुकेशन की दुनिया के अंदर। जब हमने बच्चों को कोई चीज़ प्रैक्टिस करवानी है तो लाज़मी बात है कि अगर हम उसकी ओरिजिनल प्रोडक्ट लेके आएंगे तो उसकी कास्ट बढ़ जाएगी। हमने करिकुलम के बात की कि करिकुलम के अंदर हमने नॉलेज के साथ उनको एक्सपीरियंस भी करवाना है। अब देखिए, एक्सपीरियंस जब होगा तो वो मैं जैसे आपको इससे पहले हम बात कर रहे थे सीड की, कि हमने उसको सीड दिखा दिया। अब सीड दिखाने के बाद अगला मरहला क्या आ गया, अब हमने उसको बता दिया कि ये पिक्चर में है और ये ओरिजिनल है, उसको वो डिफ्रेंशिएट कर लिया, उसने उसको टच करके एक्सपीरियंस भी कर लिया। अब ये हमने एक मिसाल दी थी। इसी तरीके से बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको आप अगर ओरिजिनल चीज़ लेने जाएंगे तो हमारे लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। उसके लिए हमें क्या किया, उसकी जो हम एग्जांपल है कि हमने अगर इंस्ट्रूमेंट पढ़ाना है या हमने अब सीट के बारे में पढ़ाना है, हमने कपड़े के बारे में पढ़ाना है, हमने ग्लासेस के बारे में पढ़ाना है, तो हमारे वो तमाम मटेरियल जो घर में वेस्ट हो चुका हुआ है, जैसे उसकी मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि एक बल्ब है वो फ्यूज़ हो गया है।
वेस्टेज है। अब वो अगर आप बच्चे से कहें कि इस वेस्ट को उठा के ले आओ और उस वेस्ट के ज़रिए आप बच्चे को एक्सपीरियंस करवाएं और उसको बताएं कि ये देखें ये जो बल्ब है इसके अंदर क्या पाया जाता है, ये किस तरीके से वर्क करता है, लाइट हमारे पास कैसे होती है, और उसको टच भी करके दिखाएं उसको, और वो एक्सपीरियंस करेगा और उसकी जो क्यूरियोसिटी होगी वो भी ख़त्म हो जाएगी और एक्सपीरियंस भी होगा तो उससे उसकी लर्निंग होगी। अब इसी के अंदर अर्ली चाइल्ड Education के अंदर ख़ास तौर पर और primary, secondary, higher secondary education तौर पे अमूमी तौर पर हम एलसीएम का यूज़ करते हैं, लो कास्ट मटेरियल का यूज़ करते हैं। और ये लो कास्ट मटेरियल जो है ये हम बच्चों से कहते हैं वो घर से खुद लेके आए, यानी ऐसी बॉटल्स जो अब यूज़ नहीं हो रही, आपने फेंक दी हैं, आप उसे उठा के ले आए। ऐसे बॉक्सेस, आपने कोई चीज़ निकाली है और वो खाली बॉक्स है, आप उसको स्कूल में उठा के ले आए। कोई ग्लासेस हैं, मिरर्स हैं, कोई इसी तरीके से वुड की प्रोडक्ट्स हैं, इन तमाम चीज़ों को वो जब लेके आते हैं तो हम उनके ज़रिए उनको एक्सपीरियंसेस करवाते हैं और वो एक्सपीरियंसेस जो है वो यूँ समझ लें अब उनके जहन के अंदर एक बुनियाद बन गया है। इसी तरीके से ट्रक है, रॉकेट्स हैं, ट्रेन्स हैं। अब ये जब हम इंडस्ट्रीज़ की बात करते हैं तो इनके जो छोटे छोटे प्लास्टिक के बने हुए हैं या वो तमाम जो डिस्कार्ड हो गए हैं, वो तमाम चीज़ें जो अब काम की नहीं रही, उनसे हम बच्चों को एक्सपीरियंस करवा के हम उनके लिए एक डिस्कवरिंग द वर्ल्ड बना सकते हैं। अब हमारे पास इस एक्टिविटीज़ के ज़रिए हमारे पास जो इम्पोर्टेंट फैक्टर वो क्या होता है, अब ये जो नॉलेज बच्चे ने हासिल की है ये नॉलेज उसका कंक्रीट है, क्योंकि पहले नंबर पे उसने एक चीज़ आपसे पढ़ी, पढ़ने के बाद वो चीज़ उसने एक्सपीरियंस की, एक्सपीरियंस करने के बाद उसने जब उसको टच करके देखा, उसके साथ कोई प्ले किया या उसके साथ ग्रुप एक्टिविटी की, अब ये ग्रुप एक्टिविटी जो है वो उसकी लॉन्ग टर्म लर्निंग का हिस्सा बन गया। अब इस एक्टिविटी को अगर आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट के साथ अलाइन कर दें तो इसका मतलब है कि हम जो तमाम आने वाले वक्तों में सस्टेनेबल सोसाइटी की बात करते हैं तो वो तमाम चीज़ें जो बज़ाहिर एक गार्बेज थी, हमने उसको यूज़ करते हुए हमने उसके नॉलेज को एक्सपीरियंस में कन्वर्ट किया और वो एक्सपीरियंसेस जो हैं वो अब लाज़मी बात है उसकी ज़िंदगी का एक हिस्सा बन गए। वो चाहे आप पोल्यूशन की बात करें, वो चाहे आप कोई भी फिलोसफिकल डायमेंशन के ऊपर ले जाएं और उसको साथ रिलेट कर दें।
लेकिन अब नॉलेज और एक्सपीरियंसेस जब शेयर हो गए उसके साथ, अब उसका उसका जो एक्सपीरियंस है वो एक कंक्रीट सूरत अख्तियार कर गया।